सोना ले जा रे चांदी ले जा रे।
Gold is gold.
नमस्कार, Radio Money9 पर आप सुन रहे हैं गोल्ड अपडेट। मेरा नाम है अमन गुप्ता। भारतीय सराफा बाजार में आज सोने और चांदी की कीमतों में गिरावट दर्ज की गई। सोने की कीमत अट्ठावन हजार रुपये प्रति दस ग्राम के पार है, वहीं चांदी का भाव उनहत्तर हजार रुपये प्रति किलो से ज्यादा है। राष्ट्रीय स्तर पर ट्रिपल नाइन प्योरिटी वाले 24 कैरेट सोने के 10 ग्राम की कीमत अट्ठावन हजार पाँच सौ इकतीस रुपये है, जबकि ट्रिपल नाइन प्योरिटी वाली चांदी की कीमत उनहत्तर हजार छह सौ चौंतीस रुपये प्रति किलो है। देखा जाए तो करीब दो महीने से सोने के भाव पर दबाव बना हुआ है। कीमतें करीब चार महीने के निचले स्तर पर हैं। श्यामलाल लगातार सोने के भाव पर नजर रखते हैं और सोने में निवेश उनकी पहली पसंद रहती है। वो इस उलझन में है कि क्या इस घटे भाव पर सोने में निवेश किया जा सकता है या फिर कीमत और टूटने का इंतजार किया जाए। तो उनकी इस उलझन को दूर कर दिया है पृथ्वी फिनमार्ट के डायरेक्टर मनोज कुमार जैन ने, जिन्होंने Money9 से खास बातचीत में बताया है कि सोने की कीमतें सत्तावन हजार सात सौ रुपये तक का स्तर दिखा सकती हैं और इससे नीचे जाने की इनकी उम्मीद कम है। तो आप भी अगर श्यामलाल की तरह सोने में निवेश करने की सोच रहे हैं तो सोने की कीमतों पर नजर रख सकते हैं और जैसे ही आपको इस स्तर पर सोना दिखाई दे तो आप निवेश के लिए बढ़ सकते हैं। अभी दुनिया भर में गोल्ड के एक्सचेंज ट्रेडेड फंड्स जून के दौरान सोने के नेट बिकवाल बने हैं। मार्च से लेकर मई तक ये फंड्स लगातार सोने में खरीदारी बढ़ा रहे थे, लेकिन तीन महीने बाद जून के दौरान ये फिर से नेट बिकवाल बन गए हैं। जून के दौरान दुनिया भर के गोल्ड ईटीएफ्स ने नेट छप्पन टन सोना बेचा है और उनकी कुल होल्डिंग घटकर 3,422 टन रह गई है, जो फरवरी के बाद सबसे निचला स्तर है और 2022 के जून के मुकाबले करीब 10 फीसदी कम होल्डिंग है। ईटीएफ के बाद बात अगर केंद्रीय बैंकों की करें तो मई के दौरान दुनिया भर में सोने की खरीद और बिकवाली को लेकर केंद्रीय बैंकों की ओर से मिला-जुला ट्रेंड देखने को मिला है। लेकिन तुर्की के केंद्रीय बैंक की बड़ी बिकवाली की वजह से केंद्रीय बैंक सोने में नेट बिकवाल बने हैं। मई के दौरान दुनिया भर के केंद्रीय बैंकों ने नेट 27 टन सोने की बिकवाली की है। सबसे ज्यादा सोना तुर्की के केंद्रीय बैंक ने बेचा है। मई के दौरान उसने उनहत्तर टन सोने की बिकवाली की है। इसके अलावा उज्बेकिस्तान और कजाकिस्तान के केंद्रीय बैंकों ने भी बिकवाली की है। हालांकि दूसरी ओर आठ केंद्रीय बैंक ऐसे भी हैं जिन्होंने अपने रिजर्व बैंक के लिए सोने की खरीद बढ़ाई है। इनमें पोलैंड, चीन और सिंगापुर के केंद्रीय बैंक प्रमुख हैं। भारतीय रिजर्व बैंक ने भी मई में करीब 1.9 टन सोने की खरीद की है। इस बीच वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल ने सोने को लेकर मिड ईयर आउटलुक भी जारी कर दिया है और इसमें कहा गया है कि 2023 की दूसरी छमाही के दौरान दुनिया भर में बॉन्ड यील्ड दायरे में रह सकती है। साथ में अमेरिकी डॉलर पर दबाव रह सकता है और इसकी वजह से सोने की कीमतों को सपोर्ट मिलने का अनुमान है। साथ में यह भी कहा गया है कि वैश्विक स्तर पर आर्थिक स्थिति खराब होती है तो सोने की निवेश मांग में इजाफा होगा। लेकिन रिपोर्ट में यह आशंका भी जताई गई है कि वैश्विक स्तर पर कर्ज और महंगा होता है तो इसकी वजह से सोने की कीमतों पर दबाव भी आ सकता है।
इसी हफ्ते अमेरिकी सेंट्रल बैंक की पिछली बैठक के मुख्य अंश जारी हुए हैं। उसमें भी संकेत मिले हैं कि अमेरिका का केंद्रीय बैंक जुलाई की बैठक में ब्याज दरों को फिर से बढ़ा सकता है। फिलहाल गोल्ड अपडेट में बस इतना ही। बिजनेस और Personal Finance जुड़ी हर अपडेट के लिए आप सुनते रहिए Radio Money9 और डाउनलोड कर लीजिए Money9 का मोबाइल ऐप। मैं हूं अमन गुप्ता, चलता हूं, नमस्कार।
सोना ले जा रे, चांदी ले जा रे।
Gold is gold.